उत्तर प्रदेश में परिषदीय स्कूलों में शिक्षकों की ऑनलाइन हाजिरी का मामला गर्माता जा रहा है। एक और जहां ऑनलाइन हाजिरी को लेकर शिक्षक, शिक्षा मित्र और अनुदेशक इस आदेश के जारी होने के बाद से लगातार विरोध जता रहे हैं, वहीं अब इसके समर्थन में विरोधी दलों के साथ साथ बीजेपी के नेता भी अब खुलकर आ गए हैं। इसी क्रम में bahujansamajparty के अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री mayawati ने ऑनलाइन हाजिरी को लेकर उत्तर प्रदेश सरकार को घेर लिया है। बसपा सुप्रीमो mayawati ने अपने आधिकारिक एक्स पर पोस्ट कर ऑनलाइन हाजिरी के मुद्दे पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। mayawati ने लिखा कि उत्तर प्रदेश के सरकारी स्कूलों में ज़रूरी बुनियादी सुविधाओं का घोर अभाव होने के कारण वहां बदहाली की शिकायतें आम रही हैं, जिस पर समुचित बजटीय प्रावधान करके उन गंभीर समस्याओं का उचित हल करने के बजाय सरकार उस पर से ध्यान बांटने के लिए केवल दिखावटी कार्य कर रही है। यह क्या उचित है? इसके साथ ही पूर्व मुख्यमंत्री mayawati ने आगे लिखा कि शिक्षकों की डिजिटल हाजिरी में सरकार का ऐसा ही नया कदम लगता है जो जल्दबाजी में बिना पूरी तैयारी के ही थोप दिया गया है। बसपा सुप्रीमो ने पोस्ट के जरिए कहा कि इससे कहीं ज्यादा जरूरी है शिक्षकों की सही और समुचित संख्या में भर्ती के साथ ही बुनियादी सुविधाओं का विकास, ताकि अच्छी गुणवत्ता वाली पढ़ाई सुनिश्चित हो सके। बता दें कि बीते दिनों बीजेपी एमएलसी देवेंद्र प्रताप सिंह ने सीएम योगी को पत्र लिखकर कहा कि जनता के मन में सरकार की छवि शिक्षक और कर्मचारी विरोधी बन गई है, इसके लिए नौकरशाह जिम्मेदार है। उन्होंने पत्र के जरिए कहा कि पोलियो में भारत को विश्व कीर्तिमान दिलाने वाले शिक्षकों को डिजिटल अटेंडेंस के नाम पर अपमानित और प्रताड़ित किया जा रहा है। इतना ही नहीं, एमएलसी देवेंद्र प्रताप ने सवाल किया कि शिक्षकों से शिक्षण कार्य के अलावा 30 कार्य ऑनलाइन ऑफलाइन लिए जाते हैं, लेकिन अटेंडेंस ऑनलाइन क्यों? एमएलसी ने पूछा कि क्या शिक्षकों को गैर शैक्षणिक कार्यों के लिए कोई अतिरिक्त सुविधा दी जाती है? क्या शिक्षक इंसान की जगह मशीन बन गए हैं? विचारणीय सवाल ये है कि अन्य विभागों में डिजिटल अटेंडेंस क्यों लागू नहीं है।